हे एवरीवन, मैं हूँ शुभी और आप देख रहे हैं Glam Up. Fahmaan के नाम का मतलब है अंडरस्टैंडिंग यानी समझदार। Fahmaan Khan को लाइफ के किस फेज ने समझदार बनाया, इसकी भी एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। साथ ही इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगी कि Sumbul की एक्टिंग को लेकर उनके क्या थॉट्स हैं, Roadies में रिजेक्शन और इंसल्ट से लेकर उनके पूरी तरह बदल जाने का फेज कैसा था, क्यों मुंबई में आकर उन्हें लाइफ की रियलिटी समझ आ गई थी, क्यों उनके एक्टिंग टीचर ने उन्हें ये बोलकर डांटा था कि अगली बार से मैं एक्टिंग के दौरान तुम्हारे लुक्स के बारे में सुनना तक नहीं चाहता। साथ ही जानेंगे कि Fahmaan और नेहा जावेद का क्या रिश्ता है और मी टाइम में Fahmaan क्या करना पसंद करते हैं। साथ ही इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगी कि कैसे उनके फादर की जॉब छूट जाने के बाद उन्होंने सेल्समैन की जॉब से एक लीड एक्टर की जर्नी तय की। Fahmaan Khan की लाइफ से जुड़ी ऐसी ही जानी अनजानी बातें जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Fahmaan Khan का जन्म 4 सितंबर 1990 को बेंगलोर में हुआ था। उनके फ्रेंड्स उन्हें प्यार से शैज बुलाते हैं। उनके फादर का नाम शहबाज रहमत है और उनकी मां का नाम फैजाना शहबाज है। Fahmaan बताते हैं कि बचपन में वो जिस भी इंसान को देखते थे उन्हें बड़े होकर वो ही बनने का मन किया करता था, जैसे कारपेंटर, वॉचमैन से लेकर डॉक्टर तक। और टाइम के साथ उन्हें रियलाइज हुआ कि उनके वो ड्रीम्स एक्टर बनने की तरफ इशारा कर रहे थे। पर आपको Fahmaan की जर्नी काफी इंटरेस्टिंग लगेगी क्योंकि टीनेज डेज में Fahmaan आज के कंपैरिजन में टोटली डिफरेंट थे। Fahmaan बचपन से ही काफी नॉटी थे और क्लास सेकंड में उन्हें अपनी एक मैथ्स टीचर से प्यार हो गया था। बाद में 12 साल की उम्र में उन्हें अपनी गली की एक 18 साल की लड़की पर क्रश था जिसका नाम था आयशा सालिया, जिसे वो आज तक नहीं भूले हैं। बाद में टाइम के साथ उनका फोकस नई चीजें सीखने और एडवेंचरस चीजों में जाने लगा और स्कूल डे से ही वो डांसिंग, मॉडलिंग, बाइक स्टंट्स करने लगे और स्टेट लेवल क्रिकेट प्लेयर भी रह चुके थे। स्टार्टिंग में Fahmaan ने डांसिंग एंड मॉडलिंग से अपना करियर शुरू किया और Shiamak Davar dance classes join करने के साथ साथ side by side print ads के लिए भी शूट्स करने लगे। उन्हें उनके फर्स्ट प्रिंट एड के लिए 3000 रुपए मिले थे, जो उनकी लाइफ की फर्स्ट सैलरी थी। Fahmaan 16-17 उम्र से ही बैंगलोर के एक थिएटर ग्रुप से जुड़ गए थे और 9 साल तक थिएटर से ही जुड़े रहे। तब थिएटर के इनिशियल डेज में उनके थर्ड स्टेज परफॉर्मेंस के दौरान उनके डायरेक्टर भी वहीं मौजूद थे। उस प्ले में Fahmaan ने sleeveless body hugging T shirt पहन रखी थी और प्ले एंड होते के साथ ही सब उनसे उनके लुक्स की तारीफ करने लगे। बट वो डायरेक्टर जो उनके ट्रेनर भी थे वो ये सब देखकर Fahmaan से आकर बोले कि जब मैं नेक्स्ट टाइम तुम्हारे प्ले को देखूं तो मैं तुम्हारे लुक से रिलेटेड कमेंट्स नहीं सुनना चाहता। और ये बात Fahmaan के माइंड में उतर गई और आज भी वो ऑन स्क्रीन अपने लुक्स के लिए नहीं बल्कि अपने काम के लिए पहचाने जाना चाहते हैं। Fahmaan मानते हैं कि लुक्स उनके पेरेंट्स से उन्हें मिले हैं, इसके लिए उन्होंने कुछ नहीं किया है, इसलिए उनका काम बस अच्छा परफॉर्म करना है। 18 साल की उम्र में जब Fahmaan मुंबई आए थे तब उनके पास ना ज्यादा रुपए थे और ना ही लोग, और 4 महीनों के लिए उन्हें 22 लोगों के साथ एक ही घर में एडजस्ट करना पड़ता था। और उस टाइम जो कुछ भी Fahmaan को मिलता रहा वो उसी को एक्सेप्ट करते रहे और अपना बेस्ट देते रहे। ऑडिशंस देते देते उन्हें दिल दोस्ती डांस शो का ऑफर मिला था, बट उस टाइम उनका माइंडसेट सिर्फ मूवीज में काम करने का था और अच्छा अमाउंट ऑफर होने के बाद भी उन्होंने उस शो को ना कह दिया और वापस बैंगलोर चले गए। इसी बीच उन्होंने Roadies के लिए भी ऑडिशन दिया था, जहां उन्हें बुरी तरह जजेस ने ट्रोल करके रिजेक्ट कर दिया था। उस टाइम Fahmaan इतने मैच्योर भी नहीं थे। खैर, फिर बैंगलोर जाकर भी उन्हें दो से तीन महीनों तक भी वो काम नहीं मिला जो उन्हें चाहिए था, इसलिए उन्होंने तीन साल अपनी ग्रेजुएशन करना ठीक समझा और उन्हीं तीन साल में उन्हें बहुत चीज़ें समझ आई। उन्हें ये समझ आया कि वो खुद को ज़्यादा ही स्टड समझते थे क्योंकि उन्हें उनके होम टाउन में सब पूछते थे, पर मुंबई ने उन्हें ये रियलाइज करवा दिया कि वो कुछ भी नहीं है और तीन साल में उन्होंने खुद पर वर्क करना स्टार्ट किया। एक कपड़े की दुकान खोलकर नौ से चार वो वहां बैठने लगे और इवनिंग के टाइम कॉलेज अटेंड किया करते थे। इसके अलावा कोई भी छुट्टी मिलने पर वो रियल एस्टेट बिजनेस भी करने लगे। इन्हीं तीन साल में उन्हें पैसों की कीमत भी समझ आने लगी क्योंकि ये वो ही टाइम था जब उनके फादर की भी जॉब छूट गई थी। Fahmaan ने उस दौरान इतने रुपए सेव किए जिससे वो अपना अगला साल मुंबई में आराम से निकाल सके और दूसरी बार बैंगलोर छोड़ते टाइम उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि अब वो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, चाहे उन्हें मुंबई में सर्वाइव करने के लिए सड़कों पर झाड़ू ही क्यों ना लगानी पड़े, बट इस बार वो गिव अप नहीं करेंगे। और इसी होप के साथ कि मेहनत की है तो फल मीठा तो जरूर ही मिलेगा, Fahmaan ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। दो हज़ार चौदह में उन्होंने वेयर जॉइंट नाम की एक शॉर्ट फिल्म में काम किया था जिसकी स्टोरी तीन रैंडम लड़कों पर बेस्ड थी जो आपस में बात करते हैं। उसके बाद उन्होंने ये वादा रहा, कुंडली भाग्य, इश्क में मर जावा जैसे शोज में छोटे मोटे रोल्स भी किए, बट उन्हें Kya kasoor hai amla ka शो में सुवीर मलिक के विलन के रोल से पहचान मिली और उनकी एक्टिंग को रिकॉग्नाइज किया जाने लगा। बट इन सभी रोल्स में से मेरे dad की dulhan में रणदीप मेहंदीरत्ता का रोल बहुत ही छोटा बट शो के दूसरे मेल कैरेक्टर से काफी हटकर रोल था जो आज भी उनके दिल के बेहद करीब है। साथ ही श्वेता तिवारी के साथ काम करने का मौका मिलने के बाद वो इस शो को और भी खास मानते हैं। इन शोज के बाद उन्होंने टीवी शो अपना टाइम भी आएगा से लीड एक्टर बतौर अपने करियर की शुरुआत की और तब उन्हें एक कैरेक्टर के डिफरेंट एस्पेक्ट्स भी समझ आने लगे। इन सब के अलावा गंदी बात, home it's a feeling, Mumfordganj जैसी कई वेब सीरीज में भी वो काम कर चुके हैं। साथ ही तेरे बिना तेरे नाल इश्क हो गया जैसे म्यूजिक वीडियोज में भी। पर कॉलेज डेज से ही मॉडलिंग कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करते करते Fahmaan ने फास्ट ट्रैक, मैकडॉवल्स जैसी कई पॉपुलर ब्रांड्स के लिए एड्स में भी काम किया और एक्टिंग के कुछ साल बाद चेन्नई हॉट शॉट्स के लिए क्रिकेट भी खेल चुके हैं। सभी ये बात जानते हैं कि Fahmaan को imlie show ने अलग ही लेवल की पॉपुलैरिटी दिलाई है और Sumbul और उनकी बॉन्डिंग सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। Sumbul की एक्टिंग के बारे में Fahmaan का कहना है कि वो अट्ठारह साल की उम्र में ही इतनी एफर्टलेस एक्टिंग कर रही है, जबकि खुद Fahmaan उस एज में क्रिकेट खेलने के अलावा कुछ भी नहीं जानते थे। यहाँ तक कि थिएटर्स ज्वाइन करने के बाद भी उन्हें जो करने को बोला जाता था वो बस उतना ही कर पाते थे और Sumbul से आज वो और भी बहुत कुछ सीख रहे हैं। पर वहीं कुछ लोग Sumbul और Fahmaan के रिश्ते को रिलेशनशिप का नाम भी देते हैं, जबकि फिलहाल दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं। आपको क्या लगता है इस बारे में कमेंट जरूर करें।
वैसे करियर के अर्ली डेज में Fahmaan का नाम नेहा जावेद के साथ बहुत जुड़ा था और दोनों की फोटो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल थी। नेहा Fahmaan की सीरियस girlfriend थी और दोनों ही सीरियस रिलेशनशिप में भी थे, बट कुछ अननोन रीजंस की वजह से दोनों सेपरेट हो गए। लास्टली Fahmaan फ्यूचर में बॉलीवुड मूवीज में भी काम करना चाहते हैं और मी टाइम में उन्हें सिर्फ खुद के साथ टाइम स्पेंड करना ही अच्छा लगता है। तो ये थी Fahmaan Khan की लाइफ से जुड़ी अब तक की छोटी सी अनजानी सी लाइफ जर्नी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। मैं फिर आऊंगी एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Till then stay connected, be happy.
अपन यहाँ धंधा डर पे चलता है, सिर्फ डर। एक बिल्डर साला मरेगा ना तो अपने आप सौ लाइन लगाएगा पैसा देने के लिए, समझा क्या? समझ चल। As for experience, I've uh, been a student of Shiamak Davar's classes, uh, SPB student, special potential batch. I've done uh, one TV commercial, I've done a couple of uh, print ads.
Coming very clear, mom. Very clear. मार रहा mom.
है कुछ और और लगता कुछ और है। और तुम्हें तो पता ही है कि कि लोगों के जजमेंट्स कितने चीज़ों को बिगाड़ने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता, लेकिन उसे सुधारने में पूरी उम्र बीत जाती है। Just remember that.
I say, I don't mean offense.
They're made by God like that?
Yeah. No, obviously not.
Yes. Okay, who made?
Like that these days. I know people of.